Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sweet Moment. I am here with new part of Wings Destroy Heart. So friends, इस स्टोरी का लास्ट पार्ट भी मैं आप लोग के साथ आज ही शेयर करने वाली हूँ ताकि ये स्टोरी फाइनली कंप्लीट हो जाए। क्योंकि गाइस यार ये स्टोरी उसको मैं मतलब एक्सप्लेन करने के चक्कर में मुझे रीड करना पड़ता है और रीड कर करके कर करके कर करके मैं खुद बोर हो चुकी हूँ स्टोरी रीड करके, मतलब बैंड बज चुकी है मेरी यार। लग रहा है कभी पुरानी स्टोरियाँ ख़त्म हो तो मैं नई का स्टार्ट करूँ यार। मतलब नई स्टोरी शेयर करनी होती है ना तो अंदर से एक एक्साइटमेंट रहती है कि हाँ नई स्टोरी शेयर करनी है, लेकिन पुरानी स्टोरी में वही बोरिंग बोरियत सी रहती है यार। मतलब फिर मुझे शेयर करने का मन नहीं करता, शेयर करने का टाइम नहीं मिलता, स्टोरियाँ शेयर नहीं हो पाती, तो ये सब होता ही रहता है। लेकिन फाइनली अभी स्टोरी ख़त्म हो जाएगी तो कुछ कोई नई स्टोरी रहेगी शेयर करने के लिए, तो अंदर से मुझे भी एक्साइटमेंट रहेगी, आप लोगों को भी रहेगा कि कुछ नया सुनना है, मतलब वही पुरानी स्टोरी नहीं जो कम से कम दो सालों से चली आ रही है, ठीक है। तो इस स्टोरी को फाइनली ख़त्म करते हैं। तो लास्ट पार्ट जो कि मैंने आज ही शेयर किया था, तो उसमें था कि विंग कोल्ड पॉन्ड में था और लेंजर से बातें कर रहा था, उसे अपनी डेली लाइफ के बारे में बता रहा था। विंग का ये डेली रूटीन बन गया था। वो क्लान के सारे रूल्स फॉलो करता था, वहाँ पे सबकी हेल्प करता था और पूरे दिन बस लेंजा को हर जगह इमेजिन करके उससे बातें करता रहता था। आज भी डेली की तरह सनसेट का टाइम हो रहा था जब विंग क्लान के सारे वर्क कंप्लीट करने के बाद रूम में जाता है और विंडो के पास बैठ जाता है। विंग के फेस पे हवा टकराती है और फिर विंग वांगजी का नाम लेता है। जब वो अपनी आईज़ ओपन करता है तो वहाँ पर पाँच छः साल का वांगजी बैठा हुआ था जो विंग को देख के स्माइल करता है और विंग का हाथ पकड़ लेता है। विंग कहता है, लंजा मैं बहुत ज़्यादा लोनली फील कर रहा हूँ। वांगजी कहता है, हाँ विंग मुझे पता है, अब तुम्हें लोनली फील करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हारे पास हूँ, आज के बाद तुम्हें कभी भी लोनली फील करने की कोई ज़रूरत नहीं है। विंग कहता है, वांगजी तुम्हें पता है अब तो अंकल भी मुझे छोड़ के जा चुके हैं जिनकी मुझे बहुत ज़रूरत थी। तुम्हें पता है लास्ट टाइम उन्होंने मुझसे क्या कहा था? उन्होंने कहा कि मैंने उन्हें हैप्पी किया, मेरे आसपास जितने भी लोग थे वो हमेशा मेरे साथ हैप्पी थे, मैं यहाँ का एक गुड डिसिप्लिन था। वांगजी मैं गुड बॉय हूँ ना? वांगजी कहता है, हाँ विंग तुम गुड बॉय हो। विंग कहता है, वांगजी मुझे लगता है अब बहुत हो गया, अब तुम मुझे अपने साथ ले चलो। ये सुनते ही वांगजी कहता है, विंग तुम क्या कह रहे हो? विंग कहता है, वांगजी अब मैं बहुत ज़्यादा टायर्ड हो चुका हूँ, पंद्रह साल बीत चुके हैं, अब मैं तुम्हारे बिना बिल्कुल भी नहीं रह सकता, मुझे बहुत ज़्यादा लोनली फील होता है, अब मैं बिल्कुल नहीं रह सकता वांगजी, मुझे अपने साथ ले चलो।
वांगजी कहता है, ठीक है विंग, अब तुम मेरे साथ चलो। ये सुनते ही विंग दोबारा से अपनी आंखें खोलता है तो वो रूम में अकेला था, वहाँ पर कोई नहीं था। पर जब वो अपने डोर के डोर के पास देखता है तो वहाँ पर एक वाइट फिगर खड़ा हुआ था और जब विंग ध्यान से देखता है तो वहाँ पर वांगजी खड़ा था। वो अभी भी बहुत ज़्यादा यंग और हैंडसम था। ये देखते ही विंग के फेस पे स्माइल आ जाती है, पर वो देखता है कि वांगजी उसके गेट से दूर जा रहा है। ये देखते ही विंग उसकी तरफ रन करने लगता है और कहता है, लंजा रुको, मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ। और ये कहते हुए वो वांगजी के पास चला जाता है। इधर कुछ टाइम बाद गुसु क्लान के कुछ गार्ड्स विंग की बॉडी को लेके लैन चैन और जियांग चेंग के पास आते हैं। जियांग चेंग और लैन चैन के बीच में भी प्यार डेवलप हो गया था और उन लोगों ने भी मैरिज कर ली और अंकल को कोई भी दिक्कत नहीं थी। उन्होंने उनके मैरिज को एकदम होल हार्टली हैप्पीली एक्सेप्ट कर लिया था और वो दोनों साथ में रहते हैं, ठीक है। तो वो दोनों फाइनली मतलब विंग की भी डेथ हो गई तो वो विंग की बॉडी लेके उनके पास आते हैं और उन्हें इन्फॉर्म करते हैं कि लैन चैन हमें विंग की बॉडी मतलब क्लाउड से इसके ग्राउंड में मिली और किसी ने भी विंग को अपने रूम से जाते हुए नोटिस नहीं किया। हम लोग जब तक वहाँ पर गए बहुत देर हो चुकी थी, I am sorry. तो लैन चैन कहते हैं ठीक है तुम जा सकते हो। और वो जियांग चेंग को देखते हैं जो कि विंग की बॉडी को टाइटली हग करके क्राई कर रहा था। लैन चैन जब केयरफुली विंग के फेस को देखता है तो विंग के चिक्स पिंक हो रहे थे और उसके लिप्स पे एक प्यारी सी स्माइल थी। वो बहुत ही ज़्यादा कंटेन और पीसफुल लग रहा था, बहुत ज़्यादा हैप्पी लग रहा था, जैसे कि वो वांग जी के साथ हो। जियांग चेंग कहता है, ब्रदर तुम मुझे छोड़ के कैसे जा सकते हो? तुमने मुझे लास्ट टाइम फेयरवेल कहने का भी चांस नहीं दिया। लैंसी चेन कहता है, डियर क्राई मत करो, मुझे पता है तुम्हें हर्ट हो रहा है, तुम अपने ब्रदर से बहुत प्यार करते थे, पर देखो वो कितना ज़्यादा पीसफुल लग रहा है। मुझे पता है कि अपनी डेथ से पहले विंग ने जो लास्ट चीज़ देखी होगी वो वांग जी रहा होगा, इसीलिए वो स्माइल कर रहा है। मेरे ब्रदर ने मुझसे प्रॉमिस किया था कि दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे और मुझे पता है मेरा ब्रदर अपने प्रॉमिस को ज़रूर कंप्लीट करेगा और अब फाइनली विंग और वांग जी एक दूसरे के साथ होंगे। ये सुनने के बाद जियांग चेंग लैंसी चेन से पूछता है कि क्या सच में? लैंसी चेन कहता है हाँ डियर, अब सिर्फ इन दोनों के लिए प्रे करो। ये सुनने के बाद जियांग चेंग कहता है कि अगर अब वो फाइनली हैप्पी रहेगा तो मैं क्राई नहीं करूँगा और उन दोनों के लिए प्रे करूँगा। फिर वो विंग के फॉरहेड पर किस करता है और कहता है, ब्रदर थैंक यू मेरा ब्रदर होने के लिए, मुझे सेल्फलेसली लव करने के लिए, थैंक यू सो मच. तो गाइस फाइनली पास्ट की स्टोरी ख़त्म हो गई, अब सिर्फ प्रेजेंट की रह गई है।
आज वांगजी और जुयांग दोनों ग्रेजुएशन कंप्लीट करने वाले थे। वो दोनों अपना ग्रेजुएशन गाउन पहन के कॉलेज में खड़े थे और वांगजी सोच रहा था कि अब उसे मजाक में या किसी और को भी विंग को वांगजी का शुगर डैडी कहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब वो इंडिपेंडेंट है और अब वो अपना और विंग दोनों का ध्यान रख सकता है। जुआंग कहता है, वांगजी आज तो तुम बहुत ही ज़्यादा हैंडसम लग रहे हो, मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे तुम पे क्रश होने वाला है। यह सुनते ही वांगजी जुआंग के शोल्डर पर स्लैप करता है और उसे शट अप कहता है। जुआंग कहता है, ओके ओके, मुझे पता है कि तुम्हारे साथ मेरा कोई चांस नहीं है, क्योंकि तुम्हें तो ओल्ड डॉक्टर्स में इंटरेस्ट है। वांगजी ये सुन के स्माइल करता है और पूछता है, मुझे टेंशन हो रही है, विंग अभी तक यहाँ पर नहीं आया, कहीं कुछ हो तो नहीं गया? जुआंग कहता है, टेंशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मेरी जियो चंग चंग से अभी बात हुई थी, वो दोनों यहाँ पर आते ही होंगे। विंग का वेट करते करते काफ़ी टाइम बीत चुका था, पर वो अभी तक नहीं आया था और अब वांगजी का नाम भी अनाउंस किया जा चुका था। वांगजी खड़ा होता है और एक लास्ट टाइम अपने आसपास देखता है, पर उसे विंग दिखाई नहीं देता। वांगजी सैड हो जाता है और वैसे ही स्टेज पे अपना अवार्ड और सर्टिफिकेट लेने जाता है। अब वांगजी के स्पीच देने का टाइम आता है। वांगजी जब स्पीच देने के लिए माइक उठा माइक लेके अपना सर सामने करता है तो वो देखता है कि कॉलेज के गेट से विंग और विंग के फादर उसे व्हील चेयर पर लेकर एंटर हो रहे हैं। ये देखकर विंग ये देखकर वांगजी बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और अपनी स्पीच देने लगता है। वांगजी अपनी स्पीच में विंग को भी हमेशा उसका सपोर्ट करने के लिए और उसकी हेल्प करने के लिए थैंक्स बोलता है। और जब फाइनली ये सब कंप्लीट हो जाता है तो वो विंग के पास जाता है और वो विंग को हग करने वाला होता है, पर विंग उसे अपना हाथ दिखाकर रोक देता है। ये देखकर वांगजी कहता है, क्या हुआ, क्या तुम मुझसे सैड हो, क्या मैंने कुछ गलती कर दी, क्या मैंने स्पीच में कुछ गलत बोला? पर विंग उसे थोड़ा सा दूर जाने के लिए कहता है और कहता है, नहीं, मैं तुम्हें अपना गिफ्ट देने वाला हूँ। वांगजी पूछता है, गिफ्ट? विंग कहता है हाँ, और वो धीरे धीरे व्हील चेयर पे से खड़े होने की कोशिश करने लगता है। ये देखकर वांगजी को बहुत ज़्यादा टेंशन होने लगती है, क्योंकि इससे पहले भी विंग व्हील चेयर पर से खड़े होने के कई सारे अटैम्प्ट कर चुका है, पर वो बार बार गिर जाता है। और ये देखकर वांगजी और और विंग दोनों को बहुत ज़्यादा हर्ट होता था। पर इस बार विंग खड़ा होता है और अपना एक स्टेप आगे लेता है। ये देखकर वांगजी बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और वो धीरे धीरे वांगजी के पास जाने लगता है। वांगजी तुरंत विंग के पास आता है और उसे टाइटली हग करने लगता है और क्राई करने लगता है। विंग वांगजी के नेक पे किस करता है। विंग कहता है, ओ माय क्राई बेबी, इतना स्ट्रिक्ट हंगवाजुन इस तरह कैसे बिहेव कर सकता है? वांगजी कहता है, कौन क्या कर रहा है, अभी मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ, तुमने मुझे मेरी लाइफ का सबसे ज़्यादा अच्छा गिफ्ट दिया है, thank you so much healthy होने के लिए।
विंग कहता है थैंक्स करने की कोई ज़रूरत नहीं है love, I am proud of you. मैं हमेशा से तुम पे प्राउड करता था और हमेशा तुम पे प्राउड करता रहूँगा। और विंग की आंखों में से भी टीयर्स आने लगते हैं। तभी वो दोनों विंग के डैड की वॉइस सुनते हैं। वो कहते हैं ओ माय गॉड, मैं भी क्राई कर रहा हूँ। और वो अपनी टीयर्स को पोंछने के बाद कहते हैं सो एम्बेरसिंग। विंग और वांगजी ये सुनने के बाद लाफ करने लगते हैं और कहते हैं आई एम सॉरी डैड। उसके बाद विंग धीरे धीरे व्हील चेयर पे बैठ जाता है और कहता है ये बहुत ज़्यादा टायरिंग है। विंग के डैड कहते हैं कोई बात नहीं डियर, आज तुमने बहुत अच्छा काम किया है और मुझे पता है कुछ टाइम बाद तुम रन भी करने लगोगे। वांगजी अपनी नीज पे बैठता है और कहता है हाँ। फिर वो विंग के फेस पे किस करता है और विंग के फेस को पकड़ते हुए कहता है सो प्रिटी। ये सुनने के बाद विंग पाउट कर लेता है और कहता है अब मैं इसके लिए बहुत ही ज़्यादा ओल्ड हो चुका हूँ, अब तो मैं फ़नी लगता हूँ। वांगजी कहता है बिल्कुल भी नहीं, तुम तो अभी भी एकदम टीनेजर की तरह लगते हो, तुम हमेशा से प्रिटी थे और हमेशा प्रिटी रहोगे। ये कहने के बाद वो विंग के पूरे फेस पे किस करने लगता है। ये देखने के बाद सियो चैन जुयांग के शोल्डर पे स्लैप करता है और कहता है देखो अपने फ्रेंड से कुछ सीखो, वो कितना ज़्यादा स्वीट और टची है। जुयांग कहता है सिंह चैन तुम बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और काम दिखते हो, पर तुम्हारे हाथ बहुत ही ज़्यादा हार्ड हैं, मुझे यहाँ पर अभी भी पेन हो रहा है। और वो दोनों एक दूसरे को टीज़ करने लगते हैं। फिर विंग के डैड कहते हैं कि सन आज मैंने क्यों ना आज तुम लोग का सेलिब्रेशन मेरे घर पे किया जाए, इससे विंग टायर्ड भी नहीं होगा और वो सेलिब्रेशन को एंजॉय भी कर पाएगा। सेलिब्रेशन करने के बाद जब वांगजी और विंग अपने घर जाते हैं तो पूरे टाइम वांगजी विंग को फॉलो कर रहा था, जिससे अगर बाय मिस्टेक विंग गिरे तो वांगजी तुरंत उसे पकड़ ले और विंग को चोट ना लगे। विंग कहता है वांगजी अगर तुम चाहो तो मुझे कैरी करके वॉशरूम बेडरूम कहीं भी ले जा सकते हो, लेकिन प्लीज़ आज मुझे चलने दो, मैंने खुद से चलना बहुत ज़्यादा मिस किया है। ये सुनते ही वांगजी पाउट कर लेता है और कहता है ओके। विंग वांगजी के पाउडर लिप्स पे किस कर देता है। तभी वो दोनों किसी छोटे बच्चे के हंसने की आवाज़ सुनते हैं और जब वो दोनों अपने आसपास देखते हैं तो वहाँ पर आयुआन उनको देखकर लाफ कर रहा था और कहता है हैंडसम काका, प्रीटी काका, आप लोग। ये सुनते ही वांगजी और विंग भी स्माइल करने लगते हैं और उससे पूछते हैं कि क्या तुमने हमें पहचान लिया? तो आयुन कहता है हाँ, और आपको पता है जो अंकल मुझे यहाँ पर लेके आए उन्होंने कहा कि आज से मैं यहाँ पर रहने वाला हूँ और ये मेरा घर है, क्या ये सच में मेरा घर है? विंग कहता है यस डियर, आज से ये तुम्हारा घर है और हम तुम्हारी फैमिली, क्या तुम हमें अपनी फैमिली एक्सेप्ट करोगे? मुझे पता है तुमने जिन लोगों को खोया है वो तुम्हारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट थे और तुम्हारी लाइफ में उनकी प्लेस कोई भी नहीं ले सकता।
बट हम तुम्हारे साथ रहना चाहते हैं और एक हैप्पी फैमिली की तरह तुम्हें हमेशा खुश रखना चाहते हैं। ये सब सुनने के बाद सिजुई क्राई करने लगता है। विंग उसके फॉरहेड पे किस करता है और पूछता है तो क्या तुम हमारी हमारी फैमिली बनने के लिए रेडी हो? ये सुनते ही सिजुई हाँ कह देता है। विंग सिजुई को हग कर लेता है और फिर वांग जी सिजुई और विंग दोनों को हग कर लेता है और कहता है, हमारी हैप्पी फैमिली। सो फ्रेंड्स, मुझे लगा था कि फाइनली आज स्टोरी ख़त्म हो जाएगी, बट नहीं, ये वीडियो का जो पार्ट बन रहा है वो बहुत बड़ा हो रहा है, कम से कम तीस पैंतीस मिनट की वीडियो बन रही है। तो मैं आज इस पार्ट को यहीं पे ख़त्म करती हूँ और जो स्टोरी होगी वो उसके लिए एक और पार्ट बनेगा, उसमें स्टोरी फाइनली कंप्लीट हो जाएगी। सो ओके, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।